कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala क्लासेस को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार को फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय एक आर्थिक स्थिति एक समीक्षा पर। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 और छत्तीसगढ़ एवं केंद्रीय बजट 2023-24 का बुक मार्केट में अवेलेबल है। ये बुक आप इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। यहाँ पे शहरों के नाम, बुक डिपो के नाम, उनके कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के आप हमारे छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण एवं बजट के बुक को ले सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे mobile app CG Books Kart को भी डाउनलोड करके यहां से आप हमारे इकोनॉमिक सर्वे के बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से भी अपने घरों में मंगा सकते हैं। CG Books Kart mobile app में आपको CGPSC e-pathshala के साथ साथ छत्तीसगढ़ के अन्य कोचिंग इंस्टीट्यूट, अन्य पब्लिकेशन की भी बुक आपको इसमें देखने के लिए मिलेंगे, जिसे आप ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से मंगवा सकते हैं। दूसरा इंफॉर्मेशन, CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ऑनलाइन बैच शुरू हो रहा है आपके 1 मई 2023 से, जिसका रजिस्ट्रेशन ओपन है। जो भी स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं वो CGPSC e-pathshala mobile app को डाउनलोड करके वहां पे अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। क्लासेस आपकी 1 मई 2023 से शुरू हो जाएगी। चलिए टॉपिक पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखिए, अध्याय एक आर्थिक स्थिति एक समीक्षा। इकोनॉमिक सर्वे को शुरू करने से पहले मैं आपको दो वर्ड बताऊंगा। ये दो वर्ड आपको पूरे के पूरे इकोनॉमिक सर्वे में, इकोनॉमिक सर्वे में टोटल सिक्सटीन सोलह चैप्टर है, पूरे 16 चैप्टर में आपको हर जगह ये दो, दो वर्ड बार बार रिपीटेशन में देखने के लिए मिलेंगे। एक है आपका स्थिर कीमत या स्थिर भाव और दूसरा है प्रचलित कीमत या प्रचलित भाव। ये स्थिर कीमत और ये प्रचलित कीमत होता क्या है, सबसे पहले ये समझ लीजिए। देखिए, अभी हम पढ़ रहे हैं आपका आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23। क्या पढ़ रहे हैं? आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23, ठीक। और आपको इकोनॉमिक सर्वे में दो वर्ड आपको बार बार पढ़ने के लिए मिलेगा। एक है आपका स्थिर कीमत या स्थिर भाव, ठीक है, स्थिर कीमत या स्थिर भाव, और दूसरा है आपका प्रचलित कीमत, प्रचलित कीमत या फिर आपका प्रचलित भाव, ठीक। अब ये होता क्या है इसे समझिएगा। सबसे पहले आपको डेफिनेशन बताऊंगा और डेफिनेशन के बाद कुछ एग्जांपल दूंगा जिससे आपको चीजें क्लियर हो जाएगी। स्थिर कीमत, किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं की मौद्रिक मूल्य की गणना आधार वर्ष 2011-12 के कीमतों पर किया जाता है तो वो स्थिर कीमतों पर गणना कहलाएगा, ठीक है। देखिए, अभी केवल सुन करके रखिए, आगे हम आर्थिक सर्वेक्षण के चैप्टर 3 और चैप्टर 5 में बाद में इसे और कवर करेंगे। अभी केवल आपको बता रहा हूं कि स्थिर कीमत होता क्या है और प्रचलित कीमत होता क्या है, डिटेलिंग पे हम बाद में जाएंगे, ठीक। जो वर्ड बोल रहा हूं उस वर्ड को समझना। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु, क्या बोल रहा है? अंतिम वस्तु, अंतिम वस्तु एवं सेवाएं के मौद्रिक मूल्य की गणना आधार वर्ष, आधार वर्ष 2011-12 के कीमतों पर किया जाता है तो वो स्थिर कीमत पर गणना कहलाएगा। प्रचलित भाव, किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना वर्तमान बाजार, अभी हम इकोनॉमिक सर्वे सर्वे में आपके 22-23 के आंकड़े पढ़ेंगे तो इसे हम वर्तमान कीमत समझते हैं। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना वर्तमान में प्रचलित बाजार की कीमतों पर किया जाता है तो वो प्रचलित कीमत पर गणना कहलाएगा। ठीक है, अब देखिए जो वर्ड यूज हो रहा है दोनों डेफिनेशन में, एक है आपका अंतिम वस्तु और सेवाएं। सेवाएं यानी कि सर्विस सेक्टर, जॉब वाले। अंतिम वस्तु, अंतिम वस्तु का मतलब जैसे कि फॉर एग्जांपल ये शर्ट है, ये एक कॉटन का शर्ट है, ठीक है। तो इस शर्ट को बनाने के लिए सबसे पहले किसान से जो है आपको रुई खरीदा जाएगा, उसके बाद हथकरघों से जो है यानी कि जो आपके बुनकर है, बुनकरों से जो है उससे धागा निकलवाया जाएगा, उसके बाद जो है इसके थान के कपड़े बनाए जाएंगे और फिर कपड़े को काट करके सिल करके एक शर्ट बनाया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर वर्ड यूज हो रहा है अंतिम वस्तु। अंतिम वस्तु यानी कि क्या है, कॉटन का शर्ट। ये कॉटन का शर्ट फाइनल प्रोडक्ट है, अंतिम वस्तु है। ऐसा नहीं कि किसानों से रुई खरीदा गया तो किसानों को जो कीमत चुका है वो भी ऐड होगा, या फिर आपका जो बुनकरों से जो धागा बनाया गया वो भी ऐड होगा, उसके बाद जो थान के कपड़े बनाए गए वो भी ऐड, और उसके बाद जो फाइनल शर्ट, यानी कि हर एक स्टेप के इसमें रेट ऐड नहीं होते। अंतिम वस्तु जो बना उस अंतिम वस्तु का जो फाइनल प्राइस है, जो फाइनल उसका जो आपका एमआरपी रहेगा या फाइनल उसका जो रेट रहेगा वो इसके अंतर्गत काउंट होता है। डेफिनेशन दोनों का सेम है। देखिए किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर, किसी भी देश यानी कि भारत देश, भारत देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना आधार वर्ष 2011-12 की कीमतों पर किया जाता है तो यह स्थिर कीमत पर गणना कहलाएगा। वहीं पर किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना वर्तमान बाजार की कीमतों पर किया जाता है तो वो प्रचलित कीमतों पर आपका गणना कहलाएगा। ठीक, अब ये स्थिर कीमत और प्रचलित कीमत, ये दोनों के अगर आप आंकड़े देखेंगे तो जनरली ये वाला जो आंकड़ा है, ये वाला आंकड़ा ये आपको ज्यादा मिलेगा। ठीक है, ज्यादा ज्यादा आपको देखने के लिए मिलेगा। इकोनॉमिक सर्वे में कोई भी डाटा उठाकर देख लीजिएगा, स्थिर कीमत का जो डाटा है ये आपके प्रचलित कीमत से कम होता है, यानी कि प्रचलित कीमत का आंकड़ा ज्यादा आपको देखने के लिए मिलेगा और स्थिर कीमत का आंकड़ा कम। ठीक, अब ये दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है या कारण क्या है कि प्रचलित भाव का कीमत ज्यादा और स्थिर जो आपका कीमत है उसका आंकड़ा कम रहता है, उसका कारण क्या है? देखिए, स्थिर कीमत और प्रचलित कीमत इन दोनों के बीच में अंतर का मुख्य कारण है आपका महंगाई।
महंगाई, इन्फ्लेशन, ठीक है, महंगाई। ये जो प्रचलित भाव है, प्रचलित भाव में महंगाई जुड़ी हुई होती है, प्रचलित भाव में महंगाई जुड़ी हुई होती है। और ये जो आपके स्थिर कीमत है, नाम से स्पष्ट है स्थिर, ठीक है, नाम से स्पष्ट है स्थिर, यानी कि अगर हम समझ इसको समझिएगा, अगर हम स्थिर कीमत में महंगाई को जोड़ लेंगे तो इसमें प्रचलित कीमत मिल जाएगा, ठीक है। स्थिर कीमत पर महंगाई का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जबकि प्रचलित कीमत जो है ये महंगाई से प्रभावित होती है, ठीक है। स्थिर कीमत पर महंगाई का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जबकि प्रचलित कीमत जो है महंगाई से प्रभावित होती है। गवर्नमेंट जनरली स्थिर कीमतों के आंकड़ों को प्राथमिकता देती है। क्यों? क्योंकि प्रचलित कीमत के आंकड़े लगातार बदलते रहते हैं और स्थिर कीमतों के आंकड़े चेंज नहीं होते, क्योंकि इस पर महंगाई का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आधार वर्ष 2011-12, 2011-12 में इस एक पेन की कीमत थी मान लीजिए पांच रुपए। आज के डेट में इस एक पेन की कीमत, वर्तमान में इस एक पेन की कीमत है आपका पंद्रह रुपए। ग्यारह बारह में कितनी थी? ग्यारह बारह में थी पांच रुपए। वर्तमान में कितनी है? वर्तमान में पंद्रह रुपए। इसका रेट बढ़ गया, यानी कि वस्तु क्या हो गया? महंगा हो गया, महंगाई बढ़ी। तो प्रचलित कीमत और स्थिर कीमत के बीच में जो अंतर का मुख्य कारण होता है वो होता है महंगाई, ठीक है। कई बार क्या होता है कि कोई आपका आर्थिक सर्वेक्षण का एक आधी आंकड़ा पूछ देगा, जैसे कि मान लीजिए कि वित्तीय वर्ष 2022-23 में कृषि क्षेत्र में वृद्धि दर कितना अनुमानित है। अब उसमें मेंशन नहीं किया कि स्थिर कीमत पर या प्रचलित कीमत पर, बस एक क्वेश्चन पूछ दिया कि वित्तीय वर्ष 2022-23 में छत्तीसगढ़ के कृषि क्षेत्र में कितनी वृद्धि दर अनुमानित है। तो वहां पर आप हमेशा जो है स्थिर कीमत के आंकड़े को ही लेंगे, क्योंकि अगर कुछ भी मेंशन नहीं है तो स्थिर कीमत के आंकड़े, अगर मेंशन है स्थिर कीमत या प्रचलित कीमत तो उसमें तो फिर कोई भी डाउट वाला बात नहीं रहता। लेकिन अगर कुछ भी मेंशन नहीं है तो जो गवर्नमेंट डाटा लेता है, यानी कि स्थिर कीमत के आंकड़ों को जो प्राथमिकता देता है, आपको वो आंकड़े लेने, ठीक है। ये था आपको समझाने के लिए। अब देखिए, अब जो है हमारा अध्याय एक के टॉपिक पे आते हैं। सबसे पहले भारत का विकास दर। भारत का जो आपका भारतीय अर्थव्यवस्था का जो विकास दर है स्थिर कीमतों पर वर्ष 2021-22 के लिए 8.7% अनुमानित है। कितना? 8.7%। जबकि वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था का जो विकास दर है ये 7% अनुमानित है, ठीक। 21-22 के लिए 8.7, 8.7%, 22-23 के लिए 7% अनुमानित है, 7% अनुमानित है, ठीक।
इकोनॉमिक सर्वे में एक और आंकड़ा अलग से हाईलाइट किया गया, भारत जनांकिकी में सबसे युवा देश है। ठीक है, भारत जो है सबसे युवा देश है। भारत में पैंसठ प्रतिशत युवा आबादी निवास करती है। ठीक है, भारत में कितने प्रतिशत आबादी युवा है? पैंसठ प्रतिशत आपकी युवा आबादी निवास करती है। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट देखिए। अब थोड़ा सा यहां पे छत्तीसगढ़ जनगणना 2011 के भी आंकड़े इस आर्थिक सर्वेक्षण के चैप्टर वन में पढ़ने के लिए आपको मिलेगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जनगणना 2011 के आंकड़े। वैसे तो अभी जो है देखिए हमारे देश में जो जनगणना है ये दाशमिक आधार पर हर 10 साल में होती है। 2011 के बाद 2021 में जनगणना के आंकड़े आ जाने चाहिए थे, लेकिन लॉकडाउन आया, यानी कि कोरोना आया, कोरोना के कारण पूरा लॉकडाउन हो गया, जिसके कारण जनगणना पूरी तरीके से हो नहीं पाया और इस कारण से अभी तक जनगणना 2021 के आंकड़े नहीं आए हैं। ठीक है, अभी भी जनगणना 2011 के आंकड़े को लेके लेके चला जा रहा है। तो ध्यान दीजिएगा, जनगणना 2011 के अनुसार जो छत्तीसगढ़ की जनसंख्या है वो है आपके 2.55 करोड़। ठीक है, दो करोड़ पचपन लाख, 2.55 करोड़। अभी तो वर्तमान में काफी बढ़ गई होगी, लेकिन हम 2011 की जनगणना की बात कर रहे हैं। जनगणना 2011 के अनुसार भारत की सॉरी छत्तीसगढ़ की जनसंख्या है 2.55 करोड़, जो कि भारत की कुल जनसंख्या का 2.11% है। भारत की कुल जनसंख्या का 2.11% आबादी हमारे छत्तीसगढ़ में निवास करती है और इस जनसंख्या के साथ छत्तीसगढ़ भारत का सोलहवां बड़ा राष्ट्र है। यानी कि जनसंख्या के क्रम में हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये भारत का सोलहवां राष्ट्र है, सोलहवां राज्य है। ठीक है, छत्तीसगढ़ की जनसंख्या 2.55 करोड़, दो दशमलव पांच पांच, दो दशमलव पांच पांच करोड़ आबादी के साथ हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये सोलहवें स्थान पर है। छत्तीसगढ़ में भारत की कुल जनसंख्या का 2.11% आबादी निवास करती है। ठीक, ये जो है कई बार कथन आधारित प्रश्न में आपको देखने के लिए मिलेगा, वैसे भी ये क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक, अब नेक्स्ट है सकल लिंगानुपात। सकल लिंगानुपात, लिंगानुपात का मतलब होता है आपका सेक्स रेशियो। क्या होता है? सेक्स रेशियो, लिंगानुपात। अभी लिंगानुपात सेक्स रेशियो, अब ये आपका सकल लिंगानुपात क्या होता है? देखिए लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या या फिर प्रति हजार बालकों की तुलना में बालिकाओं की संख्या, यह कहलाता है आपका लिंगानुपात। ठीक है, सकल लिंगानुपात, छत्तीसगढ़ का जो सकल लिंगानुपात है वो है आपका 991, यानी कि छत्तीसगढ़ में एक हजार, छत्तीसगढ़ में एक हजार पुरुषों के कंपैरिजन में नौ सौ इक्यानवे महिलाएं हैं। ठीक है, नौ सौ इक्यानवे क्या है? महिलाएं हैं। यह कहलाता है आपका लिंगानुपात। तो छत्तीसगढ़ का सकल लिंगानुपात है आपका 991। अब अगर इसके हम इसे जो है हम क्लासिफाइड करके देखें तो देखिए छत्तीसगढ़ के ग्रामीण क्षेत्र का लिंगानुपात है 1001, शहरी क्षेत्र का लिंगानुपात है 956, अनुसूचित जाति यानी कि एससी शेड्यूल्ड कास्ट इनका लिंगानुपात है नौ और अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी शेड्यूल्ड ट्राइब, इनका लिंगानुपात है 1020। ठीक है, तो इनका अलग से लिंगानुपात को याद रखिएगा, इससे सेपरेट क्वेश्चन बन सकता है। छत्तीसगढ़ का सकल लिंगानुपात नौ सौ इक्यानवे, ग्रामीण क्षेत्र का लिंगानुपात एक हजार एक, शहरी क्षेत्र का लिंगानुपात नौ सौ छप्पन, अनुसूचित जाति का लिंगानुपात नौ सौ चौरानवे, अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात एक हजार बीस। ठीक, सकल लिंगानुपात में छत्तीसगढ़ भारत संघ का पांचवा, भारत संघ में पांचवा स्थान है। सकल लिंगानुपात मामले में जनगणना 2011 की अगर हम बात करें तो सकल लिंगानुपात मामले में हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये भारत संघ का पांचवा, भारत संघ में पांचवा स्थान रखता है। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट रिपोर्ट जो है उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है sample registration system SRS report. ठीक है, सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम रिपोर्ट, इस रिपोर्ट में दो आंकड़े आपको पढ़ने हैं। एक है आपका मातृ मृत्यु दर एमएमआर और दूसरा है शिशु मृत्यु दर। मातृ मृत्यु दर जिसमें वर्ष 2018-20 के आंकड़े पढ़ेंगे, ये आंकड़े चेंज हुए हैं। शिशु मृत्यु दर जिसमें वर्ष 2022 के आंकड़े हम पढ़ेंगे, आईएमआर। अब ये होता क्या है पहले डेफिनेशन समझ लीजिए। मातृ मृत्यु दर जिसकी गणना प्रति लाख में की जाती है, शिशु मृत्यु दर जिसकी गणना प्रति हजार में की जाती है। ठीक है, डेफिनेशन समझिएगा। प्रसव के दौरान यानी कि गर्भवती माताएं जो होती है बच्चों के डिलीवरी के समय, डिलीवरी को प्रसव कहा जाता है, प्रसव के दौरान प्रति लाख जीवित जन्म बच्चों पर मृत महिलाओं की संख्या मातृ मृत्यु दर के अंतर्गत काउंट होती है। ठीक है, महिलाओं की मृत्यु जिसका कारण क्या है, प्रसव यानी कि डिलीवरी के दौरान। प्रसव के दौरान प्रति लाख जीवित जन्म बच्चों पर होने वाली माताओं की मृत्यु मातृ मृत्यु दर कहलाती है। ठीक है, प्रति लाख जीवित जन्म बच्चों के होने पर महिलाओं की जो मृत्यु है, जो माताओं की जो मृत्यु है, वो मातृ मृत्यु दर के अंतर्गत काउंट होती है। शिशु मृत्यु दर प्रति हजार जीवित जन्म शिशुओं में से मृत शिशुओं की संख्या शिशु मृत्यु दर कहलाती है। ठीक है, डेफिनेशन समझिएगा। देखिए डेफिनेशन क्या है, प्रसव के दौरान गर्भवती माताएं जो होती है प्रसव के दौरान यानी कि डिलीवरी के समय, प्रसव के दौरान प्रति लाख जीवित जन्म बच्चों के होने पर होने वाली माताओं की मृत्यु मातृ मृत्यु दर कहलाती है। ठीक है, प्रति लाख जीवित जन्म बच्चों के होने पर होने वाली माताओं की मृत्यु मातृ मृत्यु दर कहलाती है। ठीक है, भारत का जो मातृ मृत्यु दर है वो है संतानवे प्रति लाख। ठीक है, कितना है? संतानवे प्रति लाख। जबकि छत्तीसगढ़ का मातृ मृत्यु दर है एक सौ सैंतीस प्रति लाख। काफी इंपॉर्टेंट है, ये आंकड़ा चेंज हुआ है और ये आगामी एग्जाम के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। कोई भी एग्जाम हो, अब ये मत बोलिए कि कब होगा एग्जाम, क्या होगा, होगा उस बीच में इकोनॉमिक सर्वे अभी जो है उसके आंकड़े आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक सौ सैंतीस प्रति लाख, ठीक। तो भारत का मातृ मृत्यु दर है संतानवे प्रति लाख, छत्तीसगढ़ का मातृ मृत्यु दर है एक सौ सैंतीस प्रति लाख, ठीक। अब शिशु मृत्यु दर, प्रति हजार जीवित जन्म शिशुओं में से मृत शिशुओं की संख्या शिशु मृत्यु दर के अंतर्गत काउंट होती है। वर्ष 2022 के आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ का जो, सॉरी, भारत का जो शिशु मृत्यु दर है वो है आपका कितना, 28 प्रति हजार, जबकि छत्तीसगढ़ का शिशु मृत्यु दर है आपका 38 प्रति हजार। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। मातृ मृत्यु दर वर्ष 2018-20 के आंकड़े हैं, शिशु मृत्यु दर 2022 के आंकड़े हैं। वर्ष को देखते हुए कीजिएगा कि किस वर्ष का आंकड़ा पूछ रहा है, ठीक है। इससे पहले जो आंकड़े थे वो 16-18 के थे, अभी जो आंकड़े ये 18-20 के है। 18-20 में मातृ मृत्यु दर जो है ये भारत का संतानवे प्रति लाख है, छत्तीसगढ़ का एक सौ सैंतीस प्रति लाख है। शिशु मृत्यु दर 2022 भारत का 28 प्रति हजार है और छत्तीसगढ़ का 38 प्रति हजार है, ठीक। सतत विकास लक्ष्य, अगर हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात करें तो सतत विकास लक्ष्य में टोटल आपके 17 लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, जिसमें से आपके ये मृत्यु दर को भी इसमें काउंट किया जाता है। तो सतत विकास लक्ष्य में जो है 2023 तक कुछ आंकड़े निर्धारित किए गए हैं कि इसके नीचे हमें आना है। जैसे कि मातृ मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर के लिए जो लक्ष्य निर्धारित किया गया है कि भारत और भारत के राज्यों में जो मातृ मृत्यु दर है उसे हमें 100 से कम करना है, जबकि शिशु मृत्यु दर भारत एवं भारत के राज्यों में जो शिशु मृत्यु दर है वो 15 तक लाने का प्रयास किया जाएगा। अगर आप देखेंगे, देखिए ये क्या बोला जा रहा है, 100 से कम, और भारत ने जो है ये लक्ष्य प्राप्त कर लिया है, 100 से कम हो गया संतानवे, जबकि छत्तीसगढ़ अभी भी इस लक्ष्य को पाने से काफी दूर है, ठीक है। भारत ने लक्ष्य को पा लिया है संतानवे प्रति लाख, अभी छत्तीसगढ़ काफी दूर है। वैसे ये है आपका 15, इस ये दोनों को लक्ष्य को तो अभी कोई किसी ने भी क्रॉस नहीं किया है टारगेट को, ठीक है। तो मातृ मृत्यु दर भारत का संतानवे प्रति लाख, छत्तीसगढ़ का एक सौ सैंतीस प्रति लाख। शिशु मृत्यु दर भारत का 28 प्रति हजार, छत्तीसगढ़ का 38 प्रति हजार। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। अब देखिए ये तो रिपोर्ट जो था, ये रिपोर्ट था आपका सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का, जो कि इकोनॉमिक सर्वे में दिया गया है। और एग्जाम में जो बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है आपके इस टॉपिक से, national family health survey report, ठीक है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सूचकांक, national family health survey report, ठीक है, ये जो आपका फिफ्थ नंबर का है। देखिए national family health survey report, ये जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट में 2019-21 के आंकड़े बताए गए हैं, ठीक है।
तो जब अब आपके मातृ मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर की बात हो रही है तो ध्यान दीजिएगा, गर्भवती माताओं का प्रसव वर्ष 2019-21 national family health survey report 5 के अनुसार, देखिए शासकीय अस्पतालों में यानी कि जो गर्भवती माताएं हैं वो देखिए जो प्रसव है, प्रसव यानी कि डिलीवरी, जो गर्भवती माताएं जो बच्चों को जन्म देती है, जो डिलीवरी करवाती है यानी कि प्रसव करवाती है। प्रसव दो तरीके से कराया जाता है, एक होता है परंपरागत प्रसव और दूसरा होता है संस्थागत प्रसव। ठीक है, क्या होता है, एक होता है आपका परंपरागत प्रसव, परंपरागत, और एक होता है आपका संस्थागत, संस्थागत। परंपरागत प्रसव और संस्थागत प्रसव ये होता क्या समझिएगा। पहले के समय में या आज भी दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्रों में माताएं क्या करती है, जो क्षेत्र की जो महिलाएं होती है जिन्हें दाई कहा जाता है, दाई को घरों में बुला करके बच्चों के डिलीवरी करवाते हैं, जिसमें किसी भी प्रकार की कोई भी चिकित्सकीय सुविधा नहीं होती। ठीक है, दाई मां घर में आती है और माताओं से में जो है आपके जो बच्चों के डिलीवरी करवाते हैं। ठीक है, इसमें मां और बच्चे दोनों के जान का खतरा रहता है। संस्थागत प्रसव, नाम से स्पष्ट है संस्था, ऐसी माताएं जो कि अपनी डिलीवरी यानी कि जो अपना प्रसव है वो अस्पतालों में जाके करवाती है। अस्पतालें चाहे कैसे भी हो, सरकारी अस्पतालें हो या निजी अस्पतालें हो, चिकित्सकीय सुविधाओं के साथ अस्पतालों में करवाती है, वो कहलाता है संस्थागत प्रसव। परंपरागत प्रसव जो कि महिलाओं के द्वारा घरों में करवाया जाता है, दाई मां जिसे कहा जाता है क्षेत्रीय स्तर पर, और ये होता है संस्थागत प्रसव जो कि हॉस्पिटल में कराया जाता है। तो national family health survey report के अनुसार भारतीय माताएं, जिसमें से भारत की लगभग 70% माताओं ने, ठीक है, 70% माताओं ने शासकीय अस्पतालों में जाकर के प्रसव कराया यानी कि डिलीवरी कराया बच्चों का। ठीक है, जबकि संस्थागत, अब देखिए ये तो हो गया गवर्नमेंट हॉस्पिटल की बात, किसकी, गवर्नमेंट हॉस्पिटल की बात, इंपॉर्टेंट है, पूछेगा, मेंस में भी आंसर राइटिंग में काम आता है। अब यहां बात हो रही संस्थागत का, संस्थागत का मतलब यहां पे गवर्नमेंट प्लस प्राइवेट। ठीक है, जैसे कि अगर आप देखेंगे जनरली आपके शहरी या आर्थिक रूप से संपन्न जो लोग होते हैं वो डिलीवरी जनरली आपके प्राइवेट हॉस्पिटल में कराते हैं। ठीक है, तो यहां पर संस्थागत प्रसव की बात हो रही है, संस्थागत के अंतर्गत गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, लेकिन डिलीवरी जो है ये कहां पर हो रही है, ये हो रही है हॉस्पिटलों में। यहां फर्स्ट वाला जो है ये शासकीय अस्पतालों की बात हो रही है। तो national family health survey report five के अनुसार जो गर्भवती माताएं हैं, गर्भवती माताओं में से छत्तीसगढ़ की 70% माताओं ने अपना जो प्रसव है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटलों में कराया यानी कि शासकीय अस्पतालों में कराया, जबकि 85.7% माताओं ने यह संस्थागत प्रसव कराया यानी कि हॉस्पिटल, प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों मिलाकर के। ठीक, अगर हम पिछले रिपोर्ट की बात करें, national family health survey report 2015-16 के अनुसार शासकीय अस्पतालों में माताओं ने जो प्रसव कराया था उसका परसेंटेज था 55.9%, जबकि संस्थागत प्रसव कराया गया था आपके 70.2% माताओं के द्वारा। ठीक है, अगर आप देखेंगे national family health survey report 4 और national family health survey report 5, तो ये जो आंकड़े हैं शासकीय अस्पतालों में प्रसव, संस्थागत प्रसव, दोनों के आंकड़ों में वृद्धि हुई है। पहले 55.9% था, अभी 70% है। संस्थागत प्रसव 70.2% था, अभी कितना है? अभी 85.7% है। यानी कि माताएं जो है जागरूक हो रही है। ठीक है, अब अस्पतालों में जाकर डिलीवरी कराना प्रीफर कर रही है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, national family health survey report से क्वेश्चन उठाता है। ठीक है, तो पहले जो आंकड़ा था वो सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का था, अभी जो आंकड़ा ये national family health survey report का आंकड़ा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी। ठीक है, सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी क्षेत्रवार प्रतिशत वृद्धि स्थिर कीमतों पर। हम स्थिर कीमतों के आंकड़ों को पढ़ रहे हैं। स्थिर कीमत क्या होता है? किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना आधार वर्ष 2011-12 की कीमतों पर किया जाता है। ठीक है, जिस पर महंगाई का कोई भी प्रभाव नहीं होता। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, सकल राज्य घरेलू उत्पाद, यहां पर जो है क्षेत्र बताया गया है, जैसे कि कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र। यहां पर अनुमानित वृद्धि, अभी हम कौन इकोनॉमिक सर्वे कौन सा आंकड़े को पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं 2022-23 विगत 11 वर्षों में। ठीक है, यहां पर हम देखेंगे आपका औसत, औसतन, ठीक है, औसतन कितने वर्षों के लिए? 11 वर्षों के लिए, 2012-13 से लेकर के 2022-23 तक औसतन छत्तीसगढ़ में जो अलग अलग क्षेत्र है, कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, उनका औसतन वृद्धि दर क्या रहा। और यहां पर विगत सात वर्ष यानी कि 2016-17 से लेकर के 2022-23 में विगत सात वर्षों में कौन से महत्वपूर्ण बातें रही, ठीक है, उस पर हम चर्चा करेंगे, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं अनुमानित वृद्धि दर। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर क्षेत्रवार वृद्धि दर क्या रही, ठीक है, ध्यान दीजिए। सबसे पहले है आपका कृषि क्षेत्र। अगर हम देखेंगे तो कृषि क्षेत्र का आपका वित्तीय वर्ष 2022-23 में स्थिर कीमतों पर 5.93%, 5.93% वृद्धि अनुमानित है। किसमें? कृषि क्षेत्र में। काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। ये जो हम टेबल पढ़ेंगे ना, ये जो टेबल है, इस टेबल से क्वेश्चन पूछता ही है। ठीक है, साल भर होने वाले अगर एग्जाम में इकोनॉमिक सर्वे से क्वेश्चन आएगा तो एक ना एक क्वेश्चन ये टेबल से पूछेगा ही। कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, जीएसडीपी, इससे एक क्वेश्चन एकदम कंफर्म है।
ठीक है, आया ही है क्वेश्चन। ठीक, ध्यान दीजिएगा, जैसे अभी लास्ट आज जो आपका प्री का एग्जाम हुआ उसमें ये इस टेबल से बहुत से क्वेश्चन आए। ठीक है, तो कृषि क्षेत्र का वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर, स्थिर कीमतों पर वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर 5.93%, 5.93% अनुमानित है। अगर हम बात करें उद्योग क्षेत्र की, तो उद्योग क्षेत्र का, उद्योग क्षेत्र का वित्तीय वर्ष 2022-23 में स्थिर कीमतों पर, स्थिर कीमतों पर 7.83% अनुमानित है। उद्योग क्षेत्र की वृद्धि दर 7.83% अनुमानित है आपके वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए। ठीक, अगर हम बात करें सेवा क्षेत्र की, तो सेवा क्षेत्र का, सेवा क्षेत्र का वित्तीय वर्ष 2022-23 के इस 22-23 के लिए स्थिर कीमतों पर 9.21% अनुमानित है। अगर छत्तीसगढ़ का सकल जीएसडीपी की बात करें, सकल, सकल राज्य घरेलू उत्पाद की बात करें, तो छत्तीसगढ़ का जो विकास दर है, छत्तीसगढ़ का सकल राज्य घरेलू उत्पाद वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर 8% अनुमानित है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अभी हम टेबल में क्या पढ़ रहे हैं, इधर क्षेत्र दिया गया है, इधर अनुमानित वृद्धि दर है 2022-23 किस किस कीमतों पर, स्थिर कीमतों पर। कृषि क्षेत्र में 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर वृद्धि दर है 5.93%, 5.93%, उद्योग क्षेत्र के लिए 7.83%, 7.83%, सेवा क्षेत्र के लिए 9.21%, 9.21% और छत्तीसगढ़ का सकल राज्य घरेलू उत्पाद 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर है आपका 8%, 8%। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, अगर हम बात करें विगत 11 वर्षों में, 11 वर्ष में मतलब 2012-13 से लेकर के 2022-23 के मध्य विगत 11 वर्षों में जो है क्षेत्रवार औसतन एवरेज औसतन वृद्धि क्या रही। अगर 2012-13 से लेकर के 2022-23 के मध्य की बात की जाए तो कृषि क्षेत्र का जो औसतन वृद्धि दर 11 वर्षों का जो औसतन रहा वो रहा 5.31%। ठीक है, इससे तो क्वेश्चन वैसे ज्यादा पूछे नहीं गए हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा क्योंकि अब क्वेश्चन थोड़ा सा डीप में जा रहा है। 11 वर्षों का औसत वृद्धि बात कर रहा है एवरेज 2012-13 से लेकर 2022-23 के मध्य, 12-13 से लेकर के 22-23 के मध्य कृषि क्षेत्र का औसत वृद्धि दर रहा आपका 5.31%, 5.31%। उद्योग क्षेत्र का औसत वृद्धि 12-13 से लेकर के 22-23 विगत 11 वर्षों में औसत वृद्धि रहा 6.34%।
सेवा क्षेत्र का विगत 11 वर्षों में 2012-13 से लेकर के 2022-23 के मध्य एवरेज औसतन रहा 5.37 परसेंट यानी कि 5.37 प्रतिशत। अगर सकल राज्य घरेलू उत्पाद की बात करें तो विगत 11 वर्षों में छत्तीसगढ़ का सकल राज्य घरेलू उत्पाद 2012-13 से लेकर के 2022-23 के मध्य 5.73 परसेंट यानी कि 5.73 प्रतिशत अनुमानित है। ठीक है, तो ये था आपके 11 वर्षों का एवरेज। अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा, अब जो है हम थोड़ा सा सात वर्षों में कुछ महत्वपूर्ण क्षेत्रवार जो वृद्धि हुई है या जो कमी हुई है उस पर चर्चा करेंगे। देखिए, विगत सात वर्षों में यानी कि 2016-17 से लेकर के 2022-23 के कुछ इंपॉर्टेंट ईयर है, उस इंपॉर्टेंट ईयर को ट्रेस कीजिएगा, काफी इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। देखिए, अगर हम बात कर रहे हैं कृषि क्षेत्र की, <coughs> सॉरी, अगर हम कृषि क्षेत्र की बात करें तो कृषि क्षेत्र में विगत सात वर्षों में वर्ष 2016-17 ऐसा वर्ष था जिसमें छत्तीसगढ़ में कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर सर्वाधिक थी। यह था आपका 21.28 परसेंट। ठीक है, 21.28 प्रतिशत यानी कि 21.28 परसेंट। हम यहां बात कर रहे हैं 5 प्रतिशत की, 6 प्रतिशत की, 7 प्रतिशत की। यहां पर कितना हो रहा है? यहां पर आपके 21 प्रतिशत की बात हो रही है। ठीक है, 21 प्रतिशत की यहां पर बात हो रही है, 21.28 परसेंट, इक्कीस दशमलव दो आठ प्रतिशत। और उसका कारण क्या था? अच्छी फसलें। ठीक है, वित्तीय वर्ष 2016-17 में छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में काफी ज्यादा फसलें हुई, अच्छी फसलें हुई, जिस कारण से उस साल छत्तीसगढ़ में कृषि का जो वृद्धि दर है वो सर्वाधिक रहा। ये ईयर अब तक जो है 3 से 4 बार एग्जाम का क्वेश्चन बन चुका है। ठीक है, अगर हम ऋणात्मक वृद्धि की बात करें तो कृषि क्षेत्र में ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई इसके अगले साल 2017-18 में minus ten point nine zero percent, ठीक है, दस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत, दस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत की ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई उत्पादन में कमी के कारण। सर्वाधिक वृद्धि 2016-17 और उसके जस्ट नेक्स्ट ईयर 2017-18 में ऋणात्मक वृद्धि। 16-17 में 21.28 प्रतिशत अच्छे फसल के कारण, ऋणात्मक वृद्धि उसके अगले साल 2017-18 में minus ten point nine zero percent, दस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत उत्पादन में कमी के कारण। ठीक है, तो यह था आपके कृषि क्षेत्र का। अगर हम बात करें उद्योग क्षेत्र का, तो देखिए उद्योग क्षेत्र में विगत सात वर्षों में, विगत सात वर्षों की अगर हम बात करें उद्योग क्षेत्र में, तो उद्योग क्षेत्र में विगत सात वर्षों में 2016-17 से लेकर के 2022-23 के मध्य सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई वर्ष 2018-19 में। वर्ष 2018-19 में 16.29 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई।
इसमें ऋणात्मक वृद्धि नहीं था, इसमें न्यूनतम वृद्धि हुआ आपके 2020-21 में, 2020-21 में 0.44%। अब देखिए, अगर आप शुरू से इकोनॉमिक सर्वे पढ़ रहे हैं तो 2021-22 के इकोनॉमिक सर्वे में यह आंकड़ा ऋणात्मक था, अभी ये आंकड़ा धनात्मक है। यहां मैंने न्यूनतम वृद्धि लिखा है, ऋणात्मक वृद्धि नहीं लिखा है। क्या होता है ना कि हर साल जब नया इकोनॉमिक सर्वे आता है तो उसमें पिछले जो इकोनॉमिक सर्वे के आंकड़े रिवाइज्ड हो जाते हैं, संशोधित हो जाते हैं, जिस कारण से आंकड़ा चेंज हुआ है। ठीक है, अनुमानित रहता है, बाद में संशोधित होता है। तो कोरोना लॉकडाउन के कारण पूरा इन, पूरा जो है उद्योग सेक्टर पूरा बंद था, पूरा कंप्लीट लॉकडाउन था, जिस कारण न्यूनतम वृद्धि दर्ज की गई 0.44% की वित्तीय वर्ष 2020-21 में। ठीक, अगर हम सेवा क्षेत्र की बात करें तो सेवा क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि विगत सात वर्षों की बात करें, यानी कि 2016-17 से लेकर के 2022-23 के मध्य, ठीक है, अभी हम यही देख रहे हैं विगत सात वर्षों में, विगत सात वर्षों में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई वर्ष 2019-20 में। ठीक है, 2019-20 में 10.82%, 10.82%, और ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई आपके कोरोना लॉकडाउन के समय 2020-21 में माइनस फोर पॉइंट फोर वन परसेंट, चार दशमलव चार एक प्रतिशत ऋणात्मक ये दर्ज किया गया आपके कोरोना लॉकडाउन के कारण। ठीक है, तो ये हो गया आपका सेवा क्षेत्र का। अब अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ का सकल, छत्तीसगढ़ का सकल राज्य घरेलू उत्पाद की अगर हम बात करें तो ध्यान दीजिएगा, छत्तीसगढ़ का जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद यहां पे विगत 11, इससे पहले जो हमने तीन देखा, इससे पहले जो हमने तीन देखा है ये विगत सात वर्षों के लिए था। किस, कितने के लिए? विगत सात वर्षों के लिए, दो हज़ार सोलह से दो, दो हज़ार सोलह सत्रह से दो हज़ार बाईस तेईस के मध्य। अभी हम बात करें छत्तीसगढ़ का सकल राज्य घरेलू उत्पाद की, ये जो है ये आपका विगत ग्यारह वर्षों के लिए है। तो 2016-17 में छत्तीसगढ़ का सकल राज्य घरेलू उत्पाद या छत्तीसगढ़ का जो विकास दर है, छत्तीसगढ़ का जो जीएसडीपी है, वो रहा आपका 12.13%, बारह दशमलव एक तीन प्रतिशत। ठीक है, जबकि ऋणात्मक वृद्धि विगत 11 वर्षों में दर्ज की गई कोरोना लॉकडाउन के समय 2020-21 माइनस one point eight zero percent, ठीक है, एक दशमलव आठ शून्य प्रतिशत ऋणात्मक। तो ये था आपका अध्याय एक, आर्थिक स्थिति एक समीक्षा। बोर्ड पे आप जितने भी कंटेंट देख रहे हैं ये सभी के सभी हमारे इकोनॉमिक सर्वे के बुक का ही कंटेंट है। ठीक है, ये जो आप कंटेंट देख रहे हैं ये सभी के सभी आपकी इकोनॉमिक सर्वे का ही है, उसी का पीडीएफ जो है यहाँ पर आपको बताया, बताया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा अच्छे से कीजिएगा, क्वेश्चन बन रहा है। चैप्टर वन में जो आपका जो मैंने टेबल बताया अभी, ठीक है, लास्ट में जो टेबल बताया, इस टेबल को तो एकदम अच्छे से पढ़िएगा, इसके इर्द गिर्द क्वेश्चन घूमता ही है। ठीक है, किस वर्ष सर्वाधिक रहा, किस वर्ष आपका कम रहा, याद करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होगा। कृषि क्षेत्र की अगर हम बात करें तो सोलह सत्रह में सर्वाधिक, उसके अगले साल सत्रह अठारह में सबसे कमी। लॉकडाउन के समय जो है आपका उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र में जो है, उद्योग क्षेत्र में न्यूनतम, सेवा क्षेत्र में ऋणात्मक रहा। वैसे ही जीएसडीपी जो है कोरोना लॉकडाउन के समय 2020-21 में ऋणात्मक रहा।
थोड़ा चीज़ों को रिलेट करके पढ़िएगा, ठीक, चीज़ों को रिलेट करके पढ़ेंगे, ज़्यादा लंबे समय तक याद रहेगा। तो ये था अध्याय एक आर्थिक स्थिति एक समीक्षा। किसी प्रकार का डाउट होगा तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।